नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आज के एक नए वीडियो में और बात करेंगे आज के इस वीडियो में यूपी free tablet smartphone के लिए आप लोग digi Shakti पोर्टल पे जाके अपनी ई kyc कैसे करेंगे। अगर दोस्तों आप लोग अपनी ई kyc नहीं करते हो तो आप लोगों को यूपी free tablet smartphone का लाभ नहीं मिलेगा। digi Shakti portal पे आपको kyc करनी होगी और इसी के साथ मेरी पहचान पोर्टल पे आप लोगों को अपना रजिस्ट्रेशन करना होगा। अगर आप ये दोनों काम नहीं करते हैं तो इस बार जो आपको यूपी free tablet smartphone का लाभ मिलने वाला है वो नहीं मिल पाएगा। digi Shakti portal पे आप लोगों को kyc कैसे करनी है और साथ ही मेरे पहचान पोर्टल पे आपको रजिस्ट्रेशन कैसे करना है, फुल प्रोसेस हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। बहुत से छात्रों को यहाँ पर कमेंट भी आ रहा है कि सर मुझे यहाँ पर इनवैलिड इन्वॉल्वमेंट नंबर की प्रॉब्लम आ रही है या उनको यहाँ पर फेल्ड दिखता है या उनका स्टेटस यहाँ पर प्रोसेसिंग में दिखता है। तो दोस्तों ऐसे में आप लोगों को क्या करना है, दोस्तों यहाँ पर हम आपको फुल प्रोसेस बताने वाले हैं। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप अभी तक हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। तो शुरू करेंगे आज के इस वीडियो को। तो सबसे पहले आप लोगों को kyc करने के लिए आपको digi Shakti portal पे आ जाना है, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। डायरेक्ट आप वहां से इस वेबसाइट पे आ सकते हैं। यहां पर दोस्तों आने के बाद सबसे पहले यहां पर आपको अपना यूनिवर्सिटी बोर्ड का नाम सेलेक्ट करना है, किस बोर्ड से यहाँ पर आप पढ़ाई कर रहे हैं। इसके बाद यहाँ पर कॉलेज इंस्टीट्यूट का नाम सेलेक्ट करना रहेगा। Then यहाँ पर दोस्तों आपको अपना इनरोलमेंट नंबर फिलअप करना रहेगा। Then इसके बाद यहाँ पर आओगे तो जो कैप्चा कोड दिख रहा है, इस कैप्चा कोड को आपको इस बॉक्स में फिलअप करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको सर्च ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो ये kyc का फर्स्ट ऑप्शन है। यहाँ पर सबसे पहले ये फर्स्ट स्टेप है, जिससे यहाँ पर आपको सर्च करना रहेगा कि आपका यहाँ पर डाटा शो हो रहा है या नहीं हो रहा। जैसे आप यहाँ पर सर्च पे क्लिक करोगे डिटेल फिलअप करने के बाद, तो यहाँ पर आपके सामने इस प्रकार से इंटरफेस आएगा। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको इस प्रकार से देखने को मिलेगा। जब से यहाँ पर आपका जो स्टेटस है वो kyc देख सकते हैं, आधार ई kyc status यहाँ पर आप लोगों का पेंडिंग दिख रहा है। तो दोस्तों यहाँ पर आप लोगों का पेंडिंग दिख रहा है, बाकी सारी यहाँ पर आपकी डिटेल दिख जाएंगी। अगर दोस्तों यहाँ पर आप लोगों को इस प्रकार से दिख रहा है, आपका पेंडिंग दिख रहा है, तो दोस्तों यहाँ पर आपको ई kyc अपनी कंप्लीट करनी रहेगी, जिसके लिए यहाँ पर आपका लिखा हुआ है यहाँ पर verify through login using e मेरा पहचान, मेरी पहचान पोर्टल से आपको इसको kyc करनी रहेगी, जिसके लिए यहाँ पर आपको मेरी पहचान पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन करना रहेगा। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करोगे वेरीफाई थ्रू, तो यहाँ पर आपके सामने कुछ छात्रों का इस तरीके से डाटा दिखेगा। हम आज के बारे में बाद में बात करेंगे। तो यहाँ पर आप लोगों के सामने इस प्रकार से मेरी पहचान पोर्टल का ऑप्शन ओपन हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पर अगर आप पहली बार आ रहे हैं तो यहाँ पर आपको नीचे एक ऑप्शन दिख रहा होगा यूजिंग न्यू यूजर का, यो यहाँ पर आपको न्यू यूजर पहले आईडी क्रिएट करनी रहेगी, जिसके लिए यहाँ पर आप देख सकते हैं न्यू यूजर साइन अप और मेरी पहचान पर। तो यहाँ पर आपको न्यू यूजर पे क्लिक करना है। जैसे आप न्यू यूजर पे क्लिक करोगे फिर यहाँ पर आपके सामने इस प्रकार से इंटरफेस आएगा। यहाँ पर इस प्रकार से इंटरफेस आने के बाद तो सबसे पहले यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर फिलअप करना, then generate OTP पे क्लिक करना है। जैसे आप जनरेट ओटीपी पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपके नंबर पे ओटीपी जैसे देख सकते हैं इस प्रकार से आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी भेजा जाएगा। उस ओटीपी को आपको यहाँ पर एंटर करना है। Then यहाँ पर आपको वेरीफाई पे क्लिक करना है, वेरीफाई ओटीपी पे। तो जैसे ही आप यहाँ पर वेरीफाई ओटीपी पे क्लिक करोगे यहाँ पर आपकी ओटीपी वेरीफाइड हो जाएगी। फिर दोस्तों यहाँ पर आपको नीचे यहाँ पर आपकी डिटेल फिलअप करनी रहेगी, जैसे कि यहाँ पर आपका गिवन नाम, आपका जो भी नाम रहेगा वो डालना रहेगा, जेंडर यहाँ से सेलेक्ट करना रहेगा, डेट ऑफ बर्थ आपको यहाँ पर सेलेक्ट करनी है। इसके बाद यहाँ पर पर्सनल मैसेज में कुछ भी डाल सकते हैं। फिर यहाँ पर बहुत से छात्रों का यहाँ पर यूजर नेम क्रिएट नहीं कर पा रहे हैं, तो यूजर नेम में आप लोगों को सिंपली अपना क्या करना है, कोई भी आपको यहाँ पर आपको अंक भी लेना है और इसमें आपको स्पेशल करेक्टर जैसे आपका एट the rate हो गया, और यहाँ पर आपको अक्षर भी लेना है, जैसे आप उसमें आपका नाम अपना लिख सकते हैं, जो भी आपका नाम रहेगा उसके बाद वहाँ पर 1 2 3 लिख सकते हैं और उसमें आप एट the rate लगा सकते हैं। इस तरीके से आप लोग अपना यूज़र नेम क्रिएट कर सकते हैं। यहाँ पर यूज़र नेम क्रिएट करोगे then यहाँ पर आपको पासवर्ड बनाना रहेगा, तो पासवर्ड आप इसी तरीके से भी बना सकते हैं। पासवर्ड आप बनाने के बाद जैसे ही यहाँ पर आप सबमिट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने इस प्रकार से इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आपको एक्सेप्ट के लिए बोला तो यहाँ पर आपको एक्सेप्ट करना रहेगा। जैसे आप यहाँ पर एक्सेप्ट करते हैं फिर यहाँ पर आपके सामने इस प्रकार से इंटरफेस आएगा साइन अप करने का ऑप्शन। तो दोस्तों यहाँ पर आपको साइन अप पे क्लिक करना है। जैसे आप साइन अप पे क्लिक करोगे फिर यहाँ पर आपके सामने इस प्रकार से इंटरफेस आ जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर आपको आधार नंबर डालने का ऑप्शन आ रहा है, यहाँ पर आपको आधार नंबर डालना रहेगा। Then यहाँ पर आपको ओटीपी चॉइस करनी है कि आपको मेल पे चाहिए या मोबाइल पे चाहिए। तो यहाँ पर दोस्तों आपको मोबाइल ऑप्शन सेलेक्ट करना है। जैसे आप सेलेक्ट करोगे फिर यहाँ पर आपको कैप्चा कोड डालकर वेरीफाई थ्रू ई के वाई सी का ऑप्शन है, इस पर आपको क्लिक करना रहेगा। जैसे आप क्लिक करते हो तो यहाँ पर आपके आधार से रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे एक ओ टी पी जाएगा, उस ओ टी पी को यहाँ पर आप डालना है, फिर वेरीफाई पे क्लिक करना है। जैसे दोस्तों यहाँ पर आप वेरीफाई ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको सक्सेस का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। देख सकते हैं यहाँ पर आपका सक्सेसफुली यहाँ पर मेरी पहचान पोर्टल पे रजिस्ट्रेशन हो चुका है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको इस होम वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पर होम वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हो तो दोस्तों यहाँ पर होम वाले ऑप्शन पे जैसे क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपके सामने इस प्रकार से इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आपको इस प्रकार से दिखना चाहिए, जैसे कि यहाँ पर आपको दिख रहा है, यहाँ पर आपका वेरीफाइड दिख रहा है। दोस्तों इसी प्रकार से आपका वेरीफाइड होना चाहिए। अगर दोस्तों यहाँ पर आपका वेरीफाइड नहीं होता, फेल्ड हो जाता है, तो इस स्थिति में दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना है। दोस्तों अगर आपको इस, इस प्रकार से इंटरफेस आता है, यहाँ पर आपका डाटा फेल्ड हो जाता है, तो फेल्ड आपका यहाँ पर जो आप देख लेंगे कि यहाँ पर आपका जो स्टूडेंट नाम रहेगा या आपकी डेट ऑफ बर्थ रहेगी या फिर आपका जो यहाँ फादर्स नेम रहेगा, ये सारी चीज़ें आपके आधार से मैच होनी चाहिए। जो आपका यहाँ पर रिकॉर्ड है हाई स्कूल के मार्कशीट आपके आधार से मैच होनी चाहिए। अगर आपका यहाँ पर डिटेल मिसमैच है, आपका जो यूनिवर्सिटी में डाटा फीडिंग है वो कुछ दूसरा डाटा फीडिंग है, या आपका स्पेलिंग मिस्टेक है, या डेट ऑफ बर्थ में कुछ मिस्टेक है, या फादर्स के नेम में मिस्टेक है, उसको यहाँ पर आपको अपने कॉलेज से सही कराना रहेगा। आप यहाँ से कुछ भी नहीं कर सकते, इसके लिए आपको अपने कॉलेज जाना है। वहाँ पे जो यहाँ पर आपका काम देखते हैं UP UP free tablet smartphone के लिए यहाँ पर जो काम देखते हैं, जो यहाँ पर आपका डाटा फीडिंग करते हैं, उनसे यहाँ पर आपको करेक्शन करा लेना है, अपने अपडेट करा लेना जो भी यहाँ पर आपके डॉक्यूमेंट में मिसमैच रहती है। जैसे आप उसे करा लेते हैं, फिर यहाँ पर आपका जो वेरीफाइड है, ये जो आधार ई के वाई सी है, ये दोबारा से आप करोगे तो यहाँ पर आपका कंप्लीट हो जाएगा। यहाँ पर आपको पेंडिंग देखने को मिलेगा। फिर दोस्तों यहाँ पर अगर आपका इन प्रोग्रेस दिखता है, दोस्तों इन प्रोग्रेस के जो छात्र रहेंगे, जैसे कि यहाँ पर अभी हमने दिखाया था इन प्रोग्रेस जो यहाँ पर दिखता है, तो दोस्तों अगर आपका यहाँ पर डाटा इन अंडर प्रोसेसिंग दिखता है, यहाँ पर आपका अंडर प्रोसेसिंग दिखता है आप के वाई सी करने के बाद, दोस्तों यहाँ पर इस स्थिति में आप लोगों का डाटा जो है आगे कॉलेज की तरफ से लॉक नहीं किया गया, जिस कारण से यहाँ पर आपको दिख रहा है। जैसे ही आपका कॉलेज की तरफ से लॉक किया जाएगा तो यहाँ पर आपका इन प्रोग्रेस है वो वेरीफाइड हो जाएगा, तो यहाँ पर आपका कंप्लीट हो जाएगा। तो दोस्तों इस तरीके से आप लोग अपना यूपी फ्री tablet smartphone के लिए अपनी ई के वाई सी कर सकते हैं और यूपी फ्री tablet smartphone का लाभ ले सकते हैं। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में।